जै अहोई माता, अहोई अश्टमी का व्रत संतान की लंबी आयू के लिए किया जाता है। इस दिन माता पारवती के अहोई स्वरूप की आराधन की जाती है। हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को अहोई अश्टमी का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं संतान प्राप्ती और अपने बच्चों की लंबी उम्र के लिए निर्जल उपवास करती हैं। फिर शाम को तारों के दर्शन करने के बाद उन्हें अर्गे देकर व्रत का पारण करती हैं। इस बार अपने अश्टमी व्रत के दिन गुरु पुष्य योग भी है। इसलिए इस व्रत का महत्व कई गुना बढ़ जाता है। अहोई अश्टमी की पूजा का शुब महूर्त एक घंटा सत्रा मिनट का है, जो शाम को पांच बच के उन्चालिस मिनट से शुरू होकर छे बच के चपन मिनट तक चलेगा। अहोई अश्टमी की पूजा के लिए चांदी की अहोई बनाई जाती है। जिसे स्याहू भी कहते हैं। पूजा के समय इस अहोई माता की माला में रोली और अक्षत से पूजा करके एक चांदी का छला और डाला जाता है। और इस माला को माता की तस्वीर के सामने रखकर प तरीका बताते हैं। इसके बाद संतान का तिलक करें और ये माला अपने गले में धारण करें अहोई अश्टमी की पूजा के लिए चांदी की बनाई हुई इस अहोई अश्टमी की माला या स्याहू का बड़ा महत्व है पूजा के समय इस माला की रोली अक्षत से पूजा की जाती है इसके बाद एक कलावा लेकर उसमें स्याहू का लॉकेट और चांदी के दाने डाल कर माला बनाई जाती है ब्रत करने वाली माताई अहूई अश्टमी इस बार 28 अक्टूबर की दोपहर 12 बच के 49 मिनट से शुरू होकर 29 अक्टूबर की दोपहर 2 बच कर 9 मिनट तक रहेगी आईए अब आपको अहूई अश्टमी की कथा सुनाते है पौराणिक कथाओ के अनुसार दिवाली के मौके पर घर को लीपने के लिए एक साहुकार की साथ बहुए मिट्टी लाने जंगल में गई तब उनके साथ उनकी ननत भी चली गई साहुकार की बेटी जिस जगह मिट्टी खोद रहे थी उसी जगह स्याहु अपने बच्चों के साथ रहती थी मिट्टी खोदते वक्त लड़की की खुरपी से स्याहु का एक बच्चा मर गया इसलिए जब भी साहुकार की बेटी के बच्चे होते थे तो वो भी साथ दिन के अंदर मर जाया करते थे और फिर वक्त के साथ एक एक करके उस लड़की के साथ बच्चों की मौत हो गई जिसके बाद उसने अपने घर एक ब्रामन को बुलाया और इसका कारण पूछा तब उस ब्रामन ने उन्हें बताया कि उनसे अंजाने में एक पाप हुआ है और कैसे उसने जमीन खोदते वक्त अंजाने में एक स्याहू के बच्चे को मार दिया था और उसी के श्राप के कारण उसके बच्चे भी जीवित नहीं रहते इसके बाद उस ब्रामन ने उसे इस श्राप से मुक्ती के लिए अहोई माता की पूजा करने को कहा और कारतिक क्रिश्न की अश्टमी तिथी के दिन अहोई माता का व्रत रखने की सलादी उस महिला ने ऐसा ही किया बाद में माता अहोई ने उसकी सभी इम्रत संतानों को जीवित कर दिया और इस तरह संतान की लंबी आयू और प्राप्ति के लिए इस वृत को किया जाने लगा। आईए अब आपको बताते हैं कि इस वृत में आपको क्या अवश्य करना चाहिए। इस वृत को पूरी श्रधा और विश्वास के साथ किया जाता है। मन में ये द्रण निश्चे रखें कि जब आप माता से अपने संतान की लंबी आयू और खुशाली की कामना करेंगे तो माता आपकी ये बात अवश्य पूरी करेंगी इस दिन भगवान गनेश जी और कार्तिके जी की माता पार्वती की उपासना की जाती है और हाँ हर पूजा की शुरुवात की तरह इस व्रत की पूजा की शुरुवात भी गनपती की पूजा से की जाती है अहुई अश्टमी के दिन माताएं सुभा उठकर इसनान करें फिर अहुई अश्टमी व्रत रखने का संकल्प लें अहोई माता की पूजा के लिए दीवार पर या तो बाजार से मिलने वाला कैलेंडर लगा लें या फिर गेरू से अहोई माता का चित्र बनाएं साथ ही से और उसके साथ पुत्रों का चित्र बनाएं जैसा की अहोई अश्टमी की कहानी में बताया गया है इसके बाद एक जल से भरा हुआ कलश उनके सामने रखें और रोली चावल से अहोई माता की पूजा करें इसके अलावा अहोई माता को मीठे पूए या आटे के हलवे का भोग लगाएं और कलश पर स्वास्तिक बना कर हाथ में गेहूं के साथ दाने लें और फिर माता की कहानी कहें फिर शाम को शुब मुहूर्थ पर तारों को अलग दे कर इस व्रत का पारण करें जै अहोई माता